नमस्ते जी सभी को। देख लेते हैं मैंने कैसे parthiv shivling ka Pujan किया है कल दो तारीख को शिवरात्रि के दिन। तो गौरा माँ और गणेश जी स्थापित कर लिए हैं फूल का आसन दे के सुपारी के रूप में, और इनको वस्त्र दे दिए, मतलब ऐसा कलावा लपेट के भी रख सकते हैं आप, ऐसे भी रख सकते हैं। और दीपक जला दिए, दीपक का पूजन कर दिया है चावल का आसन दे के। अब हम सबसे पहले गणेश जी भगवान का आह्वान करेंगे और गौरा माता का। तो ऐसे फूल रख के हाथ में जल ले लेते हैं, चावल ले लेते हैं और फूल। ये मैंने पूजन जो किया है ऑनलाइन पंडित जी जो करवा रहे थे उन्हीं के अनुसार किया है। जैसे जैसे वो बताते जा रहे थे वैसा वैसा मैं कर रही थी। मैं आपको केवल दिखा रही हूँ कि मैंने कैसे पूजन किया है। तो ऐसे ही सबसे पहले हमने इनको स्नान कराया, आह्वान किया, फिर स्नान कराया, फिर पंचामृत से स्नान कराया है। उसके बाद इन्हें वस्त्र दे रहे हैं कलावे के रूप में। तो भगवान जी को, गणेश जी भगवान जी को हम जनेऊ भी चढ़ा देंगे। माता को कलावे के रूप में वस्त्र दिया है, वस्त्र भी दिया है। उसके बाद हम चंदन लगाएंगे, फिर अक्षत चढ़ाएंगे। उसके बाद हम रोली से तिलक करेंगे माता पे भी और गणेश जी पे भी, क्योंकि इन, इनको रोली से तिलक होता है। फिर फूल चढ़ा देंगे। उसके बाद हमने फिर से इत्र चढ़ाया है इनको और दुर्वा चढ़ा देंगे गणेश जी भगवान जी को। तो ऐसे ही जो जो भी पूजा में पंडित जी बताते जा रहे थे वैसा ही मैं करती जा रही थी। बेल पर चढ़ा दिया है और उसके बाद से फिर से हमने इनको चंदन और वो लगाया है तिलक, माता को भी और गणेश जी भगवान जी को भी। इसके बाद हमने लगा दिया है इत्र। मेरे पास स्प्रे वाला इत्र है तो उसी से मैंने लगा दिया है, स्प्रे वाले से। धूप धूप दिखा देंगे। दीप मैंने जला लिया था, धूप नहीं जलाई थी तो धूप अभी मैं जला रही हूँ। कई बार जल्दी जल्दी में हो जाता है तो इसलिए धूप धूप दिखा देंगे हम इनको। और उसके बाद हम फिर से हम इनको कराएंगे आचमन। जब ये हमने मिश्री चढ़ा दिया, फल चला चढ़ा दिया है, जो भी मौसमी फल हो आप वही चढ़ाया मैंने। और parthiv shivling ka Pujan आप कभी भी कर सकते हैं। सावन चल रहा है तो अभी रोज़ भी बना के अपने किसी गमले में रोज़ बना लीजिए, पूजन कर लीजिए और विसर्जन कर दीजिए। नहीं तो मंडे को कर सकते हैं, मंदिर जाते हैं तो भी कर सकते हैं। मंदिर में भी कहीं पीपल के पेड़ के नीचे है या बेलपत्र के पेड़ के नीचे कहीं भी आप करके विसर्जन कर सकते हैं। वो लोग तो आप सब पंडित जी की कथा सुनते ही हैं। अब हमने पान चढ़ा दिया है, दक्षिणा चढ़ा दिया है और वापस से समय याचना करके फूल चढ़ा दिए हैं। तो अब हम शुरुआत करते हैं शिव जी भगवान का पूजन करने की। तो एक बेलपत्र को लेकर बहुत सारे मंत्र बोले थे तो उसको छुआ कर रख दिया है। आज हाथ में चावल लेकर अब हम आह्वान कर रहे हैं भगवान जी का कि आप यहाँ आइए अपने सभी गणों के सहित, फिर हम, हम आपका पूजन करेंगे। तो ऐसा पंडित जी कह रहे थे तो उसी तरह से मैं भी करती जा रही थी। मैं और पायल दोनों कर रहे थे पूजा। उसके बाद हमने तीन पुष्प चढ़ाए थे जो कनेर के थे। कनेर के फूल भगवान जी को बहुत प्रिय हैं। उसके बाद सबसे पहले हमने नंदीश्वर का आह्वान किया, कार्तिकेय भगवान का किया और जो भी इनके गणाध्यक्ष हैं उन सब का किया, कुबेर भगवान का भी किया। तो जैसे जैसे पंडित जी करवा रहे थे और फिर हम सबसे आखिर में हमने नाग देवता का आह्वान किया। उसके बाद से फिर जो कोई भी भूले मतलब हम छूट गए थे उनका, फिर हमने हाथ लगा के सबका आह्वान करने के बाद फिर हमने भगवान जी को शुद्ध जल से स्नान कराया। उसके बाद हमने पंचामृत से स्नान कराया। पंडित जी ने तो एक बार शहद से, एक बार दही से, एक बार दूध से, एक बार शक्कर से, एक बार घी से, इस तरह कराया था अलग अलग। लेकिन मैंने पांचों चीज़ एक ही साथ मिला रखी थी तो मैंने पंचामृत से स्नान एक साथ करवा दिया था इनको। उसके बाद मैंने शुद्ध जल से स्नान करवाया है। फिर हमने एक पुष्प में चंदन लगा के उसके ऊपर चावल रख के फिर भगवान को अर्पण किया है, थोड़ा सा मीठा अर्पण किया है और हमने आचमन करा दिया है भगवान जी को। उसके बाद फिर हमने भगवान जी को दक्षिणा दे दी है। दक्षिणा देने के बाद फिर से वापस से हमने पुष्प चढ़ाए हैं भगवान जी को, पुष्प और अक्षत। और फिर अब हम इन पे कर रहे हैं रुद्राभिषेक। मतलब रुद्र तो भगवान जी का नाम ही है और अभिषेक मतलब धीरे धीरे। अगर आपके पास अभिषेक करने का पात्र है, एक लंबा सा पात्र आता है अभिषेक करने का, मेरे पास वो नहीं था तो मैंने तांबे के लोटे से ही किया और तांबे के लोटे में दूध नहीं डालते हैं तो इसलिए मैं गंगा जल से और सिंपल जल से ही स्नान करा रही हूँ मतलब अभिषेक कर रही हूँ। और ये काफ़ी लंबा प्रोसेस था, मैंने बहुत धीरे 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 जल मतलब चढ़ाया है भगवान जी पे। काफ़ी उतना ही टाइम लगा हमें भी जल चढ़ाने में जितना ऑनलाइन पंडित जी पूजा करवा रहे थे तो उसमें लग रहा था। तो हम दोनों, पायल ने मेरे ही हाथ लगा रखा था तो हम दोनों एक साथ ही कर रहे थे पूजा। और आपको अगर कोई भी मंत्र नहीं आता है तो आप जो भी नमः शिवाय वाला मंत्र है या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ऐसा करते हुए पूजा कर सकते हैं। ऐसा ही हमने भी किया है। और प्रभु भाव के भूखे होते हैं। देखो पंडित तो मैं नहीं हूँ कि मैं आपको ये कहूँ कि मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ, हाँ, लेकिन ऑनलाइन जैसे सबने किया है ऐसे ही मैंने किया है। तो इसीलिए बस मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने लिंग शिवलिंग बनाए थे तो मैंने उनका पूजन कैसे किया और विसर्जन कैसे किया, क्योंकि फिर जानकारी रह जाती है कि अधूरी हो जाती है वीडियो कि बनाए तो पूजा कैसे किया आपने बताया नहीं, तो उसी तरह से। तो अब हमारा अभिषेक पूर्ण होने वाला है। तो इस तरह धीरे धीरे धीरे, कोई जल्दबाजी नहीं रहती। जब आप अपने घर में पूजा करते हैं तो तसल्ली से करते हैं। उसके बाद से फिर मैंने आचमन वाला जल तीन बार भगवान जी के ऊपर फिर से चढ़ाया है। फिर अब हम भगवान जी को वस्त्र अर्पण कर रहे हैं। उसके बाद हम जनेऊ अर्पण कर रहे हैं और फिर से एक बार जल चढ़ा देंगे। इसके बाद हमने चंदन चढ़ाया है भगवान जी को, जो भी आपके पास हो वो चढ़ा सकते हैं। इसके बाद हम अखंड चावल चढ़ाते हैं शिव जी महाराज पे। मैंने कोई गिनती के चावल नहीं चढ़ाए हैं, मैंने अपने पूरे परिवार की तरफ से उनको चावल चढ़ाए हैं और सुख समृद्धि के लिए हरी मूंग चढ़ाई है और गुलाब चढ़ा दिया है। मेरे पास सात गुलाब नहीं थे तो मैंने सात फूल अलग अलग तरह के चढ़ा दिए हैं, मतलब कनेर के हैं और वाइट कलर के फूल थे, एक गुलाब का था। इसके बाद बेलपत्र चढ़ा दिए हैं सात और साथ ही चढ़ा दिए हैं समी के पत्र। एक चढ़ाया है धतूरा और इसके बाद हम धतूरा चढ़ाने के बाद हमने काली मिर्च चढ़ा दी हैं, जैसा पंडित जी बोल रहे थे, कमल गट्टे चढ़ा दिए हैं। इन सबसे घर में सुख समृद्धि माँ जगदम्बा भी प्रसन्न रहे, क्योंकि वो शिव के साथ ही रहती हैं, इसीलिए सदा सांब सदाशिव कहा जाता है कि माँ शिव भगवान हमेशा जगदम्बा के साथ हमारे घर में विराजमान रहे। इत्र लगा देंगे, धूप दीप दिखा देंगे और हम मीठे में मैंने धागे वाली मिश्री चढ़ाई है भगवान जी को, तो क्योंकि इस, इससे शुद्ध मुझे कुछ नहीं लगता भगवान जी को चढ़ाने के लिए। और हम आचमन का जल फिर से तीन बार भगवान जी को दे देंगे। इस तरह करके हमने चंदन चढ़ा दिया है अपनी उंगलियों पर लगा के। अब हम जो ऋतु फल होते हैं, तो पिंडी के पास जगह नहीं थी तो मैंने नीचे ही सारे फल चढ़ा दिए हैं भगवान जी को। लौंग और ये मतलब पान के ऊपर लौंग और इलायची रख के इसको तांबूल बोलते हैं। सारी पूजा के बाद तांबूल चढ़ाया जाता है, तो तांबूल मैंने चढ़ा दिया है, दक्षिणा चढ़ा दिया है और समय याचना करके फिर से पुष्प चढ़ा दिए हैं। तो इस तरह हमारा अभिषेक पूर्ण हो जाता है। अब हम कर रहे हैं आरती, और आरती मतलब बहुत ज़्यादा मैंने आवाज़ नहीं करी है आरती में। अब मेरे बाद पायल कर रही है आरती। अब है इस समय घर पर नहीं था तो इसलिए हम दोनों ने ही पूजा की थी। आरती पूर्ण होने के बाद, आरती पर जल घुमाने के बाद भगवान जी को आरती दे देंगे।
हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण।
आप भी ले लीजिए आरती। अब समय आ जाता है विसर्जन का, तो हाथ में थोड़ा सा हम पुष्प ले लेंगे और भगवान जी को पुष्पांजलि करेंगे। इस तरह प्रार्थना करते हुए हमने पुष्पांजलि कर दी है प्रभु को। अपने ही जहाँ खड़े रहते हैं वहीं घूम जाते हैं, तो इस तरह हम परिक्रमा कर लेते हैं भगवान जी की। अपने अज्ञात और अज्ञात अपराधों के लिए क्षमा मांग लेंगे भगवान से जो भूल चूक रह गई है। अब आ गया है समय विसर्जन का। अभी हमने पहले उनसे करके परात खिसका दी है, तो परात खिसकाने के बाद हमें क्या करना है, अपने ही घर में इन्हें विसर्जन कर देना है। हर हर महादेव।
मत्था टेक लेंगे। मत्था टेकने के बाद इन्हें सर पर रख के अपने घर से बाहर लेके जाएँगे। लेकिन बहुत तेज़ बारिश हो रही थी तो घर से बाहर मैं नहीं लेके जा पाई। तो अभी मैंने क्या किया है, एक साफ बर्तन में शुद्ध जल भर लिया है गंगा जल डाल के, और ये यहाँ कुर्सी पर रख दिया है बाहर गैलरी में, और यहाँ पे मैं इस तरह भगवान जी को इसमें विसर्जन कर दूँगी। इसमें से आप एक पत्ता निकाल के और कमल गट्टे निकाल के अपने धन रखने के स्थान पर रख सकते हैं। जब भी अगर आप शिवलिंग का पूजन कर रहे हैं, वैसे तो प्रभु को सब पता है, वो सब बिना कहे ही दे देते हैं, मांगने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। मैं बल्कि भूल ही गई थी, मैं आपको सही बताऊं तो, लेकिन मैंने बहुत भाव से पूजा की है, बहुत ज़्यादा भाव से। जैसे प्रभु बस जो मैंने उनसे कहा है वो अगर सुन लेते हैं तो मैं बाद में आपको बताऊंगी कि मैंने क्या प्रार्थना की है। तो अब मैंने अपने प्रभु को विसर्जित कर दिया। कल इसको मैं तुलसी के पौधे को छोड़ के किसी भी पौधे में जल को विसर्जन कर देंगे इसका। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। राधे राधे।